Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको ब्लैक नुपुर मेहंदी जो है फ्रेंड, जो आप देख रहे हो हिना बेस्ड hair colour है। तो फ्रेंड आपको मैं इसे लगा करके दिखाऊंगी और इसका रिव्यू भी दूंगी। इसकी टोटल जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड ये जो है ये जो है ये मेहंदी नुपुर मेहंदी है, आप देख रहे हो ये ब्लैक नुपुर मेहंदी है। इसका रेड वाला भी आता है, यहाँ पर मैं ब्लैक ली हुई हूँ। ये टेन रुपीज़ में है, यानी कि दस रुपये में आता है और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में आता है फ्रेंड। आप एक बार इसे आराम से लगा सकते हो, पूरे बालों पे अप्लाई कर सकते हो। और एक ख़ास बात ये है इस नुपुर मेहंदी की कि अगर इसे आप बालों पे अप्लाई करोगे तो अप्लाई करने के कुछ ही देर बाद आपका बाल जो है बिल्कुल नेचुरल ब्लैक हो जाएगा और काफ़ी स्मूथ भी हो जाता है, शाइनी सिल्की भी हो जाता है। तो फ्रेंड इसको मैं अभी आपको घोल करके दिखाऊंगी आपको किस तरह से इसे घोलना है और घोलने के बाद फ्रेंड इसको किस तरह से रखना है वो टोटल चीज़ मैं आपको दिखा रही हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं इसे घोल करके दिखाती हूँ। घोलते टाइम फ्रेंड एक बात ज़रूर सभी लोग पूछते हैं कि क्या पानी जो है, जो हम पानी में इसे घोलेंगे तो घोलने घोलने वाला जो पानी होता है उसे हमें थोड़ा गर्म करना है या फिर नॉर्मल वाटर में ही घोलना है। तो फ्रेंड यहाँ पर मैं जो जिस चीज़ से मैं इसे घोल रही हूँ इसे मैं नॉर्मल वाटर से ही घोलूँगी, क्योंकि फ्रेंड नॉर्मल वाटर से ही अगर आप घोलोगे तो अच्छा कलर आ जाता है, तो फिर मैं कोई और कलर क्यों लूँ। यहाँ पर जो है फ्रेंड मैं ब्रश ली हुई हूँ। ये ब्रश जो है मैं ऑलरेडी पहले भी इसे यूज़ की हुई हूँ अपने बालों पे मेहंदी लगाने के लिए, ब्लैक मेहंदी के लिए। तो यहाँ पर जो मैं ले रही हूँ इस चीज़ को मैं आपको लगा करके भी दिखाऊंगी। तो जिस तरह से मैं इसे घोल रही हूँ फ्रेंड, आपको इसी तरह से पानी डाल करके घोलना है, धीरे धीरे करके आराम आराम से इसको घोल लेना है। घोलने के बाद फ्रेंड इसका जो घोल जो है आपको किस तरह का रखना है वो आप मेरे साथ मेरे वीडियो में देखिए। तो फ्रेंड इस तरह से जिस तरह से मैं घोल रही हूँ आपको इसी तरह से बिल्कुल धीरे धीरे से घोल लेना है। घोलने के बाद इसका जो टेक्सचर होता है, ये टेक्सचर आपको बालों पे जैसे अप्लाई करोगे उसके कुछ ही देर बाद आपको पता चलने लगेगा कि आपका बाल कैसे जा रहा है, किस कलर में। तो फ्रेंड जिस तरह से मैं घोल रही हूँ आपको भी बिल्कुल इसी तरह से घोल लेना है। घोलने के बाद फ्रेंड एक बात को आपको ध्यान में रखना है कि घोल जो है ना थोड़ी गाढ़ी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप बालों पे अप्लाई करोगे तो अगर थोड़ा मतलब पतला हो जाएगा तो वो टपकने लगता है, टपकेगा और साथ ही साथ आपका कलर भी उतना अच्छे से नहीं आएगा। और बहुत ज़्यादा भी गाढ़ा नहीं रखना है, जो हमारे बीच का होगा उसको रखना है। तो चलिए जिस तरह से मैं घोल रही हूँ आपको भी इसी तरह से घोल लेना है। घोलने के बाद फ्रेंड इसका जो गाढ़ापन है जैसा देख रहे हो आप मेरे साथ देख रहे हैं ना, बिल्कुल आपको भी इसी तरह से रखना है। और बालों के लेंथ के हिसाब से आप, आप क्वांटिटी ले सकते हैं, यानी कि आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हो, थोड़ा कम भी ले सकते हो।
तो जैसा यहाँ पर मैं कर रही हूँ उसी तरह से आपको करना है। ये जो नुपुर मेहंदी है फ्रेंड, ये बहुत काम की चीज़ है। इसे जब आप बालों पे अप्लाई करोगे ना तो आपके बालों का कलर जो है ना बहुत अच्छा आता है। तो आराम से जिस तरह से मैं घोल रही हूँ बिल्कुल आपको उसी तरह से घोल लेना है। फ्रेंड घोलते हुए मैं इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि अगर मैं इस तरह से आपको नहीं दिखाऊंगी तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि हमको किस तरह का घोल तैयार करना चाहिए और कैसा हमें अपने बालों पे अप्लाई करना चाहिए। कितने लोग बोलते हैं कि मैम सिर्फ आप बोल देते हो और रिव्यू नहीं देते हो, तो आज मैं रिव्यू भी दे रही हूँ। तो फ्रेंड ये जो दस रुपये का है ये आपको आराम से कहीं भी मिल जाएगा और दस रुपये में अच्छी क्वांटिटी आती है और ये नूपुर का ब्लैक मेहंदी है। और इस मेहंदी को आप जब भी बालों पे अप्लाई करोगे तो आप बालों को पहले आप साफ़ कर लेना, तभी बालों पे अप्लाई करना। साफ़ से मतलब मेरा ये है कि आप बालों पे जब भी इसे अप्लाई करोगे तो इसको लगाने के पहले आपको बालों को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद ही आपको अप्लाई करना है। वॉश करने के बाद अगर आपका बाल थोड़ा थोड़ा सूखा हो जाए, सूख जाए तो आप इसे अप्लाई कीजिए। और फिर एक बात फ्रेंड, अगर आप इसे बालों पर अप्लाई कर देते हो तो आधे घंटे तक इसे बालों पर आपको रखना होता है। आधे घंटे के बाद आप बालों को देखना कि कुछ देर के बाद आपका बाल जो है ब्लैक हो जाता है, नेचुरल ब्लैक हो जाता है। उसके बाद आपको बालों पे इसको शैम्पू से रिमूव कर लेना है, यानी कि आपको बालों पे शैम्पू लगा लेना है। शैम्पू लगाने के बाद फ्रेंड आपका बाल जो है बिल्कुल शाइनी सिल्की हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड मैं आपको लगा करके जो दिखाने वाली हूँ उस चीज़ को चलिए आराम से पहले हम लोग मिलके देखते हैं कि हमने किस तरह से लगाना है बालों पे। तो आज मैं जिस तरह से आपको बताऊंगी बिल्कुल आपको भी उसी तरह से लगाना है बालों पे। तो देखिए जिस तरह से मैं लगा रही हूँ आपको बालों पे इसी तरह से बिल्कुल लगाना है। जैसे जैसे मैं लगा रही हूँ वैसे वैसे आपको भी लगाना है। थोड़ा थोड़ा सा ब्रश से, ब्रश की मदद से आपको लगाते जाना है जिस तरह से मैं लगा रही हूँ। और एक कंघी की मदद से फ्रेंड कंघी को धीरे धीरे से बालों पे लगाना है और कंघी के सहारे हमें पूरे बालों पे इसे अप्लाई कर लेना है। और कंघी और ब्रश से, कंघी इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि कंघी से जो है ना ये जो मेहंदी है हमारे बालों के कोने कोने तक जाएगा। जैसे मैं लगा रही हूँ बिल्कुल आपको भी इसी तरह लगाना है। और आगे के साइड में यानी कि फॉरहेड वगैरह पे आपको थोड़ा सा नारियल का तेल या फिर वैसलीन वगैरह डाल देना है, क्योंकि अगर ये सब चीज़ नहीं डालोगे तो इस पर थोड़ा सा कलर जो है ना वो स्किन पे आ जाता है। तो आपके सेफ्टी के लिए मैं बता रही हूँ कि आपको कर लेना। यहाँ पर जो है फ्रेंड ब्रश जब भी मैं यूज़ की हूँ तो मैं हाथों पे कुछ मतलब हाथों पे कोई दस्ताना वगैरह नहीं पहनी हूँ। अगर आप चाहो तो पहन सकते हो या फिर पॉलीथीन भी लपेट सकते हो अपने हाथों पे अपने सेफ्टी के लिए। तो जिस तरह से मैं लगा रही हूँ फ्रेंड बिल्कुल एक एक बालों पे आपको इस तरह से लगाना है। होता क्या है फ्रेंड कि हमारा जो बाल है वो जड़ से जड़ जड़ का साइड जो होता है, रूट एरिया जो होता है, वहाँ पर बस सफ़ेद होता है और बाकी पूरा बाल जो है वो ब्लैक ही रहता है। तो आपकी कोशिश ज़्यादा होनी चाहिए कि इसे आप अपने बालों के रूट पर अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद फ्रेंड आपको आधे घंटे तक इसी तरह छोड़ देना है। छोड़ने के बाद फ्रेंड आधे घंटे के बाद आपको बालों को अच्छी तरह से शैम्पू से वॉश करना है। आप देखना कि आधे घंटे के बाद आपका जो कलर है बालों का वो अच्छा आ जाएगा। पूरा greyhair जो है ना वो बिल्कुल बिल्कुल ब्लैक हो जाएगा। ब्लैक होने के साथ ही साथ फ्रेंड आपका जो कलर है वो अच्छे दिनों तक रहता है, क्योंकि ये जो है इसकी जो थोड़ी लॉन्ग लाइफ होती है इसकी। इसको अगर आप लगाइएगा तो कितनी तरह का कलर ऐसा होता है ना कि आपके बालों से दो से तीन दिनों में रिमूव हो जाता है, लेकिन नुपुर मेहंदी के साथ ऐसा नहीं है, ये थोड़ा लॉन्ग टाइम तक चलेगा। तो जिस तरह से मैं लगा रही हूँ बिल्कुल आपको उसी तरह से लगा लेना है। लगाने के बाद फ्रेंड देख रहे हो यहाँ पे मैं पूरे बालों में अप्लाई कर चुकी हूँ। अप्लाई करने के बाद कंघी से अच्छी तरह से इसको कंघी से अच्छी तरह से इसको मिला लेना है। कंघी से इसलिए मैं मिला रही हूँ यहाँ पर, कंघी से मिलाने के बाद होता है क्या फ्रेंड कि आपके बालों के कोने कोने तक जाएगा और कहीं भी जो रूट होगा वाइट वो बिल्कुल कवर हो जाएगा। तो आप भी बिल्कुल इसी तरह से लगाइए और आधे घंटे तक वेट कीजिए कि ताकि आपके बालों का कलर आ जाए। तो फ्रेंड अगर मेरा वीडियो पसंद आता हो आपको तो लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ ही साथ अपने सुझाव भी दीजिए कि हमें आगे के लिए क्या करना चाहिए। मेरा चैनल आपको कैसा लग रहा है। अगर मेरे चैनल का वीडियो आपको अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया कीजिए, अपना रिप्लाई ज़रूर दिया कीजिए, कमेंट ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि फ्रेंड इन सब चीज़ों से हमें पता चलता है कि हमारा जो वीडियो है वो आप लोगों को कैसा लगता है। तो फ्रेंड मेरे चैनल पर जाइए, मैं बहुत सारा सुपर बासमोल का भी वीडियो बनाई हूँ, हेयर कलर से रिलेटेड वीडियो बनाई हूँ मैं, और साथ ही साथ फ्रेंड हेयर कलर हुआ और कपड़े वगैरह के वीडियो मैं बनाई हुई हूँ, आप वो भी देख सकते हो। कंडीशनर, फैब्रिक कंडीशनर वगैरह का वीडियो है, आप वहाँ पर भी जा कर के देख सकते हैं। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care, अपना ख्याल रखिए।